adjective मतलब होता है, adjective मतलब होता है एक ऐसा शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन को बताए कि वो कैसा है या कैसी है, किसका है, कौन सी है, कितनी है। ठीक है, बात समझिएगा, जब भी सेंटेंस में ये पूछा जा सके कि ये किताब, जैसे he is a good boy, वह कैसा लड़का है, तो पता चला कैसा है, ठीक है, वह लड़की कैसी है, तो उसकी जो क्वालिटी को बताया जाता है वो कहलाता है adjective. ठीक, अब adjective के बहुत सारे प्रकार होते हैं। अब adjective के प्रकार क्या होते हैं? adjective होता है क्वालिटी बताने वाला, क्वांटिटी बताने वाला, डेमोन्स्ट्रेटिव adjective होता है, इंट्रोगेटिव adjective होता है। ये सारे जो वर्ड है ना, जो जितने लिखे हुए हैं, quality, adjective, proper adjective, adjective of quantity, adjective of number, demonstrative, distributive, interrogative and possessive. अब ये सारे जो नाम है ना, ये पूरा एक हम बोल सकते हैं कि फैमिली ऑफ नेम्स, बहुत सारे नामों का परिवार के सदस्यों के नाम है। कभी वो इस कमरे में होते हैं, कभी वो नाउन में होते हैं, तो कभी प्रोनाउन में चले जाते हैं, तो कभी वो आ, किसी दूसरे adjective में चले जाते हैं या वर्ब में चले जाते हैं। तो हैं वही नाम, तो नाम आपको सारे क्लियर हो गए। अब यहाँ पर ये सारे नाम क्या परफॉर्म करते हैं वो हमें देखना है, तो वो हम देखते हैं कैसे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एक सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए, हम बहुत प्रॉपर क्लास है तो स्टार्ट हमें कुछ ना कुछ टॉपिक जहां से हम फाउंडेशन से स्टार्ट करते हैं। एक सेंटेंस लिखा हुआ है, Raj is an intelligent student. Raj कैसा स्टूडेंट है? देखो पहला कैसा है तो बताया इंटेलिजेंट स्टूडेंट है। ठीक, Mohit wears blue shirt, Mohit क्या पहना है तो पता चला कि मोहित तो यार ब्लू शर्ट पहना है। ठीक, अब बातों को आप समझना जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। राज क्या है? राज तो एक नाउन है। ठीक है, राज स्टूडेंट है, स्टूडेंट भी एक नाउन है। ठीक है, नाउन के जस्ट पहले क्या आ रहा है? कैसा लड़का है राज? जब पता चल रहा है कि राज बहुत इंटेलिजेंट लड़का है, तो भैया इंटेलिजेंट राज की क्वालिटी को बता रहा है, तो ये हो गया adjective. ठीक, मेरे कहने का मतलब ये है, यहां पर जब भी नाउन के पहले जो शब्द आता है क्वालिटी बताने के लिए वो adjective कहलाता है। ठीक, इसे हम बोलते हैं एट्रीब्यूटिव adjective. क्या बोलते हैं हम इसे? हम बोलते हैं एट्रीब्यूटिव adjective. अब एट्रीब्यूटिव adjective के बाद जो आता है नाउन आती है। अगर ये नाउन सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, समझना बात को, सिंगुलर काउंटेबल नाउन, मैंने यहाँ पर एस सी एन कर दिया और उसके बाद adjective है तो उसके पहले आर्टिकल लगता है। अब सेंटेंस बिल्कुल सही लगेगा आपको। सेंटेंस दिया हुआ है मोहित वेयर्स ब्लू शर्ट।
समझना सेंटेंस में गड़बड़ कहाँ पर है, खराबी कहाँ है, एरर कहाँ है। मोहित क्या पहने हुआ है? शर्ट, यानी ब्लू कलर की शर्ट पहना है पारस, वो तो मैंने बोल दिया पारस पहना हुआ है, तो शर्ट क्या है? शर्ट एक नाउन है, मोहित भी एक नाउन है। शर्ट के पहले उसकी क्वालिटी बताने वाला शब्द adjective है। शर्ट काउंटेबल है, वन टू थ्री फोर, आप अपनी अलमीरा में देखेंगे ना बहुत सारी शर्ट्स दिख जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर सिंगुलर काउंटेबल नाउन, मतलब सिंगुलर भी है काउंटेबल भी है, तो इसके पहले adjective के पहले क्या आएगा? Article. Mohit wears a blue shirt. समझ में आ रही है बात आपको? बहुत अच्छे से आ रही होगी। अगला एक सेंटेंस है, शी इज अ ब्यूटीफुल। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं, एट्रीब्यूटिव फंक्शन जब adjective प्ले करता है तो वो क्या करता है? जब भी एट्रीब्यूटिव फंक्शन प्ले करता है, अगर नाउन सिंगुलर काउंटेबल है तो हम adjective के पहले क्या लगाते हैं? आर्टिकल लगाते हैं, ए या एन। अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन है, मतलब प्लूरल काउंटेबल नाउन है या अनकाउंटेबल नाउन है, तो हम उसके पहले adjective के मींस उसके पहले हम आर्टिकल नहीं लगाते। सेंटेंस को समझिएगा, शी इज ब्यूटीफुल, इस वाले सेंटेंस को थोड़ी देर बाद देखते हैं। Mohan knows a good people, लोग। पीपल का मतलब क्या होता है? पीपल का मतलब तो होता है लोग। लोग सिंगुलर होते हैं या प्लूरल होता है? ऑफकोर्स लोग तो मतलब कैसा प्लूरल फॉर्म में होता है लोग, ठीक। तो ये क्या हो गया? प्लूरल, ठीक, काउंटेबल नाउन, ठीक। अब प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले क्या आर्टिकल आएगा? नहीं आएगा ना भाई, तो ये एरर है यहां पर। अब फिर से देखते हैं हम, there is a huge traffic. Traffic कैसा नाउन है? ट्रैफिक को काउंट कर सकते हो क्या? एक ट्रैफिक, दो ट्रैफिक, अनकाउंटेबल है ना, समझ रहे ना बात को। तो अनकाउंटेबल नाउन के, के पहले adjective आया ह्यूज, तो उसके पहले आर्टिकल नहीं आएगा। रूल क्लियर हो रहा है आपके? अगला एक और सेंटेंस है, he has an urgent work. देखो सब्जेक्ट प्लूरल, ये प्रोनाउन हो गया हमारा, सब्जेक्ट हो गया। वर्क क्या हुआ? काम एक नाउन होता है। अर्जेंट काम की विशेषता बता रहा है। वर्क को काउंट कर सकते हो, एक काम, दो काम, तीन काम, वर्क, ठीक, टास्क नहीं बोला, वर्क। तो यहां पर क्या आर्टिकल आएगा? नहीं आएगा। He has urgent work. Is it clear? हमें क्या कर रहे हैं हम लोग अभी तक, हम ये कर रहे थे कि सेंटेंस सुंदर लग रहा है, सूट हो रहा है तो सेंटेंस सही है, नहीं हो रहा तो सेंटेंस गलत है। But we have to focus on thing कि कंटेंट ग्रामेटिकली सही है या नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं। अब दूसरा पार्ट है हमारा प्रेडिकेटिव। प्रेडिकेटिव क्या होता है? प्रेडिकेटिव बहुत बहुत सरल होता है। जब adjective के बाद नाउन नहीं हो, ठीक, तो प्रेडिकेटिव का रोल प्ले करता है। अब जब प्रेडिकेटिव का रोल प्ले करता है, समझना बात को, तब क्या आएगा यहां पर? आर्टिकल नहीं आता है। शी इज ब्यूटीफुल, समझ रहे हो बात मेरी? ओके पारस प्रज्ञा, ठीक। अब यहाँ पर फिर एक सेंटेंस है, द मूवी, देखिए नाउन है, the movie is an interesting, बहुत रोचक है। हाँ मूवी तो बहुत रोचक है भैया, क्लियर हो रहा है सेंटेंस मुझे, लेकिन एक बात देखिए, इंटरेस्टिंग के बाद नाउन है क्या कोई? There is no noun, noun नहीं है तो क्या आर्टिकल आएगा यहाँ पर? नहीं आएगा। द मूवी इज इंटरेस्टिंग, समझ में आ रही है बात? आगे बढ़ते हैं हम लोग शिवम। अगला है, अब प्रॉपर adjective की बात आती है। प्रॉपर adjective होता क्या है बच्चों? प्रॉपर adjective क्या, हम लोगों ने प्रॉपर नाउन तो पढ़ी है, common, proper, collective, material, abstract, सारी नाउन्स हमारी क्लियर है। प्रॉपर क्या होता है? जब मैंने बॉय कहा तो कॉमन आया, जब मैंने प्रॉपर कहा शिवम तो शिवम क्या हो गया? प्रॉपर हो गया। कंट्री कहा तो कॉमन आ गया, जब मैंने इंडिया कहा तो प्रॉपर आ गया। ठीक, अब प्रॉपर नाउन से ही क्या बनता है? प्रॉपर adjective. सेंटेंस को देखिएगा, बहुत अच्छे से देखिएगा आप लोग, ठीक। Buddhist monastery, British rule, Buddhist और ब्रिटिश क्या हुआ यहां पर? प्रॉपर adjective. देखो प्रॉपर नाउन जो भी होगा उससे बनने वाले शब्द कहलाएंगे प्रॉपर adjective. आगे बढ़ते हैं हम, अगला आता है हमारा adjective ऑफ, कौन सा? Adjective ऑफ क्वांटिटी। अब बात समझना मेरी, क्वांटिटी का मतलब क्या होता है? क्वांटिटी का मतलब होता है मात्रा। अब यहां पर मैंने कुछ शब्द लिखे हुए हैं जो मात्राओं को बताते हैं। अब समझना जाना, आप देखना ध्यान से यहां पर, और यस बाद में जरूर कर देना। सम मिल्क, ठीक है, मात्रा बता रहा है। इनफ ऑयल, ठीक, सफिशिएंट, नो। अब ये क्या कर रहा है? An adjective that shows how much of a thing is meant, कितनी है, मात्रा क्या है, क्वांटिटी क्या है, ठीक है, तो उसको क्या बताएगा? Adjective ऑफ क्वांटिटी। इसी के साथ अब adjective ऑफ नंबर, क्वांटिटी कितनी क्लियर हो गया, क्वांटिटी सम, ठीक, इनफ, इस तरह से क्वांटिटी वाला पार्ट हमारा क्लियर आता है। मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, चाहे तो एक बार फिर से देख लेते हैं क्या बता रहा है। सम, इनफ, सफिशिएंट, नो, इस तरह के वर्ड क्या होते हैं? क्वांटिटी को बताते हैं, ये कहलाते हैं adjective ऑफ क्वांटिटी। अगला वाला पार्ट जो है हमारा वो क्या बता रहा है? Adjective ऑफ नंबर। नंबर से मतलब आया one two three four, first second third fourth fifth six. Clear हो ना? बहुत छोटे बच्चों जैसा समझना इस बात को। देखो नंबर दो तरीके से होते हैं, एक तो होता है डेफिनेट। डेफिनेट का मतलब प्रज्ञा क्या होता है बच्चों? डेफिनेट मतलब निश्चित, ठीक, इनडेफिनेट मतलब अनिश्चित। दो नंबर हो गए, एक डेफिनेट हो गए, एक इनडेफिनेट हो गया। अब डेफिनेट क्या बताता है हमें? ठीक, डेफिनेट बताता है फाइव, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवंथ, जो एक बिल्कुल बिल्कुल निश्चित नंबर को बता रहा है वो कह रहा है डेफिनेट है। यहां तक क्लियर हुआ। अब अगला है सेंटेंस में इनडेफिनेट। अब इनडेफिनेट बताता है फ्यू, सेवरल, अब जो अनिश्चितता को शो करता है, अनिश्चितता बताता है, वो इंडेफिनेट कहलाता है, और जो डेफिनेट बताता है वो डेफिनेट कहलाएगा ही। आगे बढ़ते हैं हम। ये पॉइंट बहुत जरूरी से देखिएगा आप लोग, पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत आराम से, बहुत बारीकी से पूछिएगा, क्योंकि अब जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे वो इनसे संबंधित ही रहेंगे। यहां पर दिया हुआ है adjective, कार्डिनल adjective क्या होते हैं। नंबर वाले पार्ट में ही चल रहे हैं हम, नंबर जो चल रहे हैं ना one two three four first second, पहला पार्ट दिया कार्डिनल, ठीक। कार्डिनल adjective क्या होते हैं? कार्डिनल होते हैं वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार, ये कार्डिनल हो गया। ऐसे कर करके कोई भी नंबर, ठीक। अब दूसरे क्या होते हैं? दूसरे होते, जैसे अब यहाँ पे मिलेगा ही हैज फोर पेन्स, चार पेन है उसके पास, she has to books, उसके पास दो किताबें हैं। जब वन टू थ्री के फॉर्म में चीजें आती हैं तो वो क्या कहलाती? कार्डिनल। और जब आती क्या है चीजें, फर्स्ट सेकंड जो ऑर्डर को बताती हैं वो ऑर्डिनल हो गई हमारी, जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड लास्ट, समझ रहे हो ना अच्छी तरीके से। अब सेंटेंस पेपर में क्वेश्चन ऐसे आता है, पहली चीज तो बता दूं मैं आपको, ऑर्डिनल adjective क्या रखते हैं अपने साथ? सुपरलेटिव डिग्री, द का हमेशा यूज करते हैं। The first chapter of this book is on verb, समझ में आ रही है बात आपको? फर्स्ट आया तो क्या आया? द आ गया। अगर यहाँ वन आता तो द आता क्या? तब तो द नहीं आता। तो बात को ये बताना चाह रहा हूं मैं कि कार्डिनल adjective के साथ आर्टिकल द का यूज नहीं किया जाता है और ऑर्डिनल के साथ द का यूज किया जाता है। The first, the second, third, fourth, ठीक। एग्जाम्पल देखना आप लोग। लेसन वन, ठीक, is on verb. Lesson one verb का है तो वन आया तो क्या कैरी कर रहा है? कोई आर्टिकल को कैरी कर रहा है? No, there is no articles. अगला, in the first chapter of this book, जब भी हम first, second, third, fourth, last इस तरह के शब्दों का यूज करते हैं वो ऑर्डिनल यानी ऑर्डर बताने वाले कहलाते हैं, नंबर क्रम बताने वाले कहलाते हैं। ये हमेशा अपने साथ क्या रखते हैं? ये हमेशा अपने साथ सुपरलेटिव डिग्री, ठीक, का कौन सा फॉर्म रखते हैं ये समझिएगा। आर्टिकल द इसमें यूज किया जाता है, द वन नहीं होगा, द फर्स्ट होगा, the second, the third, the last, ठीक। अब इसका क्रम क्या होता है? कभी-कभी क्या होता है, एक बार क्वेश्चन आया था, वो क्वेश्चन ऐसा आया था, समझना आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। When both of ordinal और कार्डिनल adjective come together, जब सेंटेंस में वन टू भी आया है, फर्स्ट सेकंड भी आया, तो उनका क्रम क्या होता है, हम उसे किस क्रम में रखते हैं? तो उसका क्रम क्या होता है? ओसी। ओसी मतलब क्या होता है? पहले क्या होता है? ऑर्डिनल, फिर क्या होता है? कार्डिनल। समझना बात को। क्वेश्चन ये बता रहा है we will revise the lesson in the last two classes. समझना आप सेंटेंस को, लास्ट टू क्लासेस, देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पहले आ रहा है, वन टू थ्री फोर बाद में आ रहा है। बात क्लियर हो रही है तो यस कर दें, यस सर समझ में आ रहा है, गॉट इट, कुछ भी लिखकर आप मैसेज कर दें। Ashi, I am waiting for your reply. बहुत ही महत्वपूर्ण है प्रज्ञा ये सब कुछ।
कमेंट करेंगे so that I will go further, मैं आगे बढ़ूँगा फिर। यहाँ पर हमने पढ़ा है adjective ऑफ नंबर चल रहा है, कार्डिनल नंबर adjective होता है 1 2 3 4, ऑर्डिनल adjective होता है 1 2 3, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक। ये 1 2 3 यानी 1 2 3 4, ये फर्स्ट सेकंड लास्ट, इस तरीके से फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है मोनिका, ये क्या होता है जब इनका नंबर क्या होता है, ओसी होता है, मतलब पहले कौन सा आता है, ऑर्डिनल, ऑर्डिनल, फिर क्या कार्डिनल, पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड, फिर, अ, 1 2 3। एग्जाम्पल आप करके देखना, क्वेश्चन मैं आपको दूँगा तो उस तरीके से। We will revise the lesson the last two, देखो लास्ट पहले आया टू, और ये हमेशा अपने साथ कैरी करता है आर्टिकल दा को। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, अब बात आती है दूसरी, डेमोन्स्ट्रेटिव adjective क्या होते हैं अंशु। देखो डेमोन्स्ट्रेटिव adjective है ना, मतलब डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है क्या करते हैं हम, डेमो करते हैं। डेमो मतलब प्रदर्शन, दिखाने वाले। This is, that is, are you getting my, मेरी बात समझ रहे हो आप? This is, that is, ये सभी कुछ डेमोन्स्ट्रेट करने वाले शब्द होते हैं। तो अब adjective क्या होता है, adjective तो बताता है क्वालिटी किसकी बताता है, वो नाउन या प्रोनाउन की, समझना बात को। adjective बताता है क्वालिटी नाउन की या प्रोनाउन की, कोई भी नाउन या प्रोनाउन हो उसकी क्वालिटी को adjective बताता है। तो आपको एक चीज समझना, यहाँ पे एक टॉपिक क्लियर होता है, अगर डेमोन्स्ट्रेटिव adjective के जस्ट बाद नाउन आती है, जैसे मैंने बोला this is, this girl, that pen, these shirts, तब क्या होता है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव adjective होता है। अब हम इससे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन तक कैसे पहुँच सकते हैं? देखो जब ये वाले शब्द के साथ नाउन नहीं होती शुरू में, जस्ट अब इसके बाद, तो ये हो जाते हैं demonstrative pronoun. This is a good girl, that is a new pen, these are a white shirt. समझना आप बात को। डेमोन्स्ट्रेटिव adjective बताते हैं क्या, ठीक, दिस, दैट, दीज, इनके जस्ट बाद अगर कोई नाउन या प्रोनाउन आती है तो क्या हो जाता है, क्या हो जाता है, ये ये हो जाता है adjective, ठीक। अगर इनके जस्ट बाद नाउन और प्रोनाउन नहीं आता तो क्या हो जाता है, ये ये क्या, ये हो जाता है प्रोनाउन। समझ में आ रही है बात अच्छे तरीके से? यस कर दें, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अभी इसी तरीके से क्या हो रहा है, इसी तरीके से दूसरी एक बात महत्वपूर्ण ये है, डिस्ट्रीब्यूटिव adjective भी होते हैं। बात समझना, बिल्कुल आपको समझते जाना है और उसके बाद हम क्वेश्चन आपको जो मिलेंगे एज ए टेस्ट में तो आप देख पाएँगे कि हम क्या-क्या पढ़ रहे हैं, क्या-क्या समझ में आ रहा है। डेमोन्स्ट्रेटिव adjective में जैसा काम होता है कि नाउन के, डेमोन्स्ट्रेटिव शब्द के बाद नाउन आया adjective, noun नहीं आया डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। इसी तरह डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड, देखो डिस्ट्रीब्यूटिव हमने बहुत सारी जगह पढ़ा हुआ है, प्रोनाउन में भी पढ़ा हुआ था, तो ये सब जो शब्द हैं घूम घूम के हमारे सामने आते हैं। अब यहाँ पर ये बता रहा है बच्चों में डिस्ट्रीब्यूटिव adjective.
कुछ ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना, ठीक। हमें क्या बताता है, the distributive adjective refers to each one of number known as distributive. जैसे ईच हुआ, एवरी हुआ। अब बात को समझना, if each every either neither is, अब डिस्ट्रीब्यूटिव कौन कौन से शब्द होते हैं, ईच एवरी ईदर, या तो नीदर ना तो, ठीक। इमीडिएटली फॉलोड बाय नाउन, उसके जस्ट बाद नाउन आता है, ठीक, तब वो क्या कहलाता है, तब वो डिस्ट्रीब्यूटिव adjective कहलाता है। शब्द के तुरंत बाद नाउन आता है, ईच के बाद, एवरी के बाद, नीदर के बाद, ईदर के बाद, तो क्या वो हो जाएगा, वो हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव adjective. और अगर उसके जस्ट बाद ये नहीं आता तो क्या हो जाएगा, वो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन हो जाएगा। समझना बात को, ईच बॉय, ठीक, टुक द टेस्ट। अब बॉय क्या है, नाउन है ना, कॉमन नाउन, तो डिस्ट्रीब्यूटिव adjective हुए। ईच ऑफ द बॉयज, समझना, तो ईच यहाँ पर क्या फंक्शन प्ले करेगा, मैं हमेशा बात करता हूँ ग्रामर की, फंक्शनल ग्रामर के बारे में। तो फंक्शनल ग्रामर यही होती है बच्चों जो हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ पर हर एक पार्ट ऑफ स्पीच अपना अलग अलग फंक्शन प्ले करता है। समझ में आ रही है बात? एक इससे एक बात समझ में आती है, ईच जो होता है ना बच्चों, वो दो लोगों के लिए रिप्रेजेंट करता है। हम क्वेश्चन करेंगे तो देखेंगे, और एवरी दो से अधिक की तुलना करता है। आज की क्लास बहुत महत्वपूर्ण है, आज देखते रहिएगा कंटिन्यू। अब आती है बात इंट्रोगेटिव adjective, ठीक, बात सुनिएगा आप लोग। इंट्रोगेटिव वर्ड कौन कौन से होते हैं? देखो इंट्रोगेटिव का मतलब क्या होता है हमारा, इंट्रोगेटिव से हमारा मतलब होता है क्वेश्चन वाले शब्द, क्वेश्चन मार्क, जिनसे हम क्वेश्चन पूछ सकें, ठीक है, ये इंट्रोगेटिव हुआ। अब इंट्रोगेटिव वर्ड कौन कौन से होते हैं, एनी गेसेस? इंट्रोगेटिव वर्ड तो बहुत सारे होते हैं, जैसे what, when, why, W H word जितने भी होते हैं वो सारे इंट्रोगेटिव वर्ड होते हैं, समझना आप। अब जब भी इंट्रोगेटिव वर्ड आते हैं तो they are used interrogative adjective जब वे नाउन के साथ होते हैं, समझ रहे हो बात मेरी, जब वे नाउन के साथ होते हैं, वही वाली बात आ गई यहां पर कि उसके इंट्रोगेटिव वर्ड के जस्ट बाद अगर नाउन आता है, नाउन है ना, मतलब noun is kind of salt, नमक की तरह हर जगह यूज होता है वो, ठीक है, नाउन बहुत अच्छे से आना चाहिए आपको। जब इंट्रोगेटिव वर्ड के बाद नाउन आता है तो वो इंट्रोगेटिव adjective होते हैं, और इंट्रोगेटिव वर्ड के बाद वर्ब आता है तो वो क्या हो जाते हैं, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन हो जाते हैं। व्हाट डिड यू डू, तुमने क्या किया था। तो आपको समझना है इंट्रोगेटिव वर्ड जो होते हैं उनके जस्ट बाद अगर नाउन आती है तो वो adjective होते हैं, और नाउन नहीं आती तो वो प्रोनाउन होते हैं।